Mild free fluid seen cul de sac का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mild free fluid seen in cul de sac का मतलब होता है कि जो कल de sac है, यानी कि कल de sac क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। हमारे शरीर में कोई भी ऐसी संरचना होती है जो थैली के जैसी होती है, यानी कि जिसमें जाने का रास्ता तो होता है पर आगे से वो चीज़ बंद होती है, मतलब आर पार रास्ता नहीं निकलता है। यानी कि जैसे हमारे पित्त की थैली ऐसी होती है, या फिर हमारे शरीर का जो जहाँ पर हमारी आंत होती है, तो पूरी जो आंत और उसके फिर नीचे का जो हिस्सा बनता है वहाँ पर भी कल de sac बनता है, यानी कि वहाँ से आगे कहीं बाहर जाने का या आर पार जाने का रास्ता नहीं होता। यानी कि जैसे हमारी आंत है वो आर पार होती है, या और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आर पार होती हैं, यानी कि जैसे खून की नसें हैं वो भी आर पार निकल जाती हैं, यानी कि खून इधर से आएगा उधर चला जाएगा। लेकिन कुछ चीज़ें, कुछ अंग ऐसे होते हैं जैसे पित्त की थैली है, उसमें जाने की जगह होती है, वापस आने की नहीं होती। लेकिन जो हमारे किडनी है वहाँ जाने और आने की दोनों की जगह होती है। तो कल de sac उस ग्रंथि को या उस अंग को कहा जाता है जो सिर्फ जाने का उसमें ही होता है, आ वापस नहीं सकते, या एक तरफ से बंद थैली जैसी संरचना होती है। तो जो आपके कल de sac में थोड़ा सा फ्री फ्लूइड देखा गया है, यानी कि जैसे जिसको आम भाषा में कहते हैं पानी भरना या थोड़ा सा पानी हो जाना या थोड़ा सा फ्लूइड उसमें आपके देखा गया है। हालांकि यह जानकारी हमने आपको इन्फॉर्मेशनल पर्पज से दी है, हम किसी भी प्रकार की कोई मेडिकल सलाह आपको इस चैनल पर नहीं देते हैं। किसी भी प्रकार की मेडिकल सलाह के लिए आप अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।